साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. बुंदेलखंड का जालौन जिला, जो पहले कृषि प्रधान जिले के रूप में जाना जाता था, लेकिन इस समय पूरे देश में जाना जा रहा है शिक्षा में नवाचार, यानी कि नए नए प्रयोगों के लिए। इसका पूरा श्रेय जाता है इस जिले के डीएम डॉक्टर मन्नान अख्तर को और यहाँ जो डीआईओएस हैं भगवत पटेल जी और बेसिक शिक्षा अधिकारी को। तो भगवत जी जो डीआईओएस हैं यहाँ के, उनसे मैं जान लेता हूँ कि शिक्षा के क्षेत्र में कौन-कौन से नए प्रयोग जालौन जिले में किए गए, जिसकी वजह से जालौन जिले को शिक्षा के क्षेत्र में काम करने के लिए तमाम सारे पुरस्कारों से अलग-अलग प्रदेशों में नवाजा जा रहा है।
Thank you Neeraj ji. वर्तमान में जनपद जालौन, जैसा कि आपको विदित ही है कि बुंदेलखंड का बहुत ही पिछड़ा हुआ जिला था। जब से यहाँ पे जिलाधिकारी डॉक्टर मन्नान अख्तर साहब आए हैं और मेरी टीम यहाँ पे बेसिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा मिल करके हम लोगों ने यहाँ पे शुरुआत किया, तो उसमें सबसे पहले इस जनपद की जो शिक्षा में कौन बनेगा नन्हा कलाम, हमने बेसिक शिक्षा से लेकर के माध्यमिक शिक्षा तक के लिए जो साइंटिफिक टेम्पर बच्चों में डेवलप करने के लिए प्रयास किया गया और वो न, कौन बनेगा नन्हा कलाम हमारा ये प्रोजेक्ट आपको बता दूं मैं कि जनपद जालौन में मैंने बहुत पहले ही एक कल्पना की थी, जैसे <clears throat> अमिताभ बच्चन जी कौन बनेगा करोड़पति, उसी तर्ज पे चूंकि हम लोग करोड़पति तो नहीं बना सकते हैं लेकिन हुनरपति बना सकते हैं, उसी पैटर्न पे हमने यहाँ पे शुरू किया है कौन बनेगा नन्हा कलाम। और गत वर्ष इस जिले से अड़तालीस हज़ार बच्चों ने उसमें प्रतिभाग किया था और उन बच्चों में से हम लोगों ने पंद्रह बच्चे जो है कौन बनेगा नन्हा कलाम यानी नन्हा कलाम चयनित किए थे, जो आज जो है वो प्रदेश स्तर और राष्ट्रीय स्तर पर इंस्पायर्ड अवार्ड वगैरह में भी उन्होंने प्रतिभाग किया हुआ है और वो बहुत ही आ, सराहा गया प्रदेश में, देश में। और इस समय वर्तमान में पूरे प्रदेश में पंद्रह जिलों में सी एस टी यानी साइंस टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट ने उत्तर प्रदेश के लागू कर दिया है इसको। और उस दूसरा हमारा जो सबसे अच्छा नवाचार था यहाँ पे वो था किशोरी शिक्षा समाधान, यानी बालिकाओं की शिक्षा को बीहड़ क्षेत्र में, बैकवर्ड क्षेत्र में ले करके हम लोग लोगों ने गांव-गांव में इसकी अलग जगाई और आज जो है एक सौ इक्कीस बच्चियों को किशोरी शिक्षा समाधान के अंतर्गत हम लोग यहाँ पे पढ़ा रहे हैं, जो माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत उनको पढ़ाया जा रहा है। जिसमें से आपको बता दूं नीरज जी कि कल जो है उसमें हम लोगों ने सामुदायिक कम्युनिटी पार्टिसिपेशन यानी सामुदायिक सहभागिता को बढ़ावा देने के लिए समाज के जो अच्छे लोग हैं, समाज सेवा करना चाहते हैं, उन लोगों को हमने इस मुहिम से जोड़ा है। और कल इक्कीस बच्चियों को हम लोगों ने समाज के जो समाज सेवी लोग हैं उन्होंने आगे की शिक्षा यानी उनको हायर एजुकेशन देने के लिए, चाहे वो मेडिकल में जाएं, इंजीनियरिंग में जाएं या और कोई टेक्निकल या प्रोफेशनल एजुकेशन करेंगे, उसके लिए उन्होंने उन लोगों ने उनको गोद लिया हुआ है, जो कि कल से उनको पढ़ाने के लिए उन्होंने संकल्पित कर लिया है।
गोद लेने का प्रोसेस क्या है? मान लीजिए कोई और समाज से भी आगे आना चाहता है और चाहता है कि हम किसी बच्चे को पढ़ाएंगे, तो क्या प्रोसेस है?
हाँ, इसमें मैं बता दूं नीरज जी कि ये चूंकि जिला प्रशासन का हमारा अभिनव प्रयास है और हमारे यहाँ जालौन एजुकेशन ट्रस्ट जो जिलाधिकारी महोदय ने खोला हुआ है, उसके तहत हम लोग सामुदायिक सहभागिता सुनिश्चित करते जा रहे हैं। तो उसमें कोई भी समाजसेवी जो भी इस तरह के पुण्य काम में अपना कंट्रीब्यूशन करना चाहता है तो वो किस कोई भी हो, वो हमारे यहाँ संपर्क करेगा और जालौन एजुकेशन ट्रस्ट में वो शामिल होगा और उसके तहत जो है उसको किसी भी बच्ची को कहीं भी है वो ज़िले में उसको पढ़ाने के लिए वो आगे आ सकता है और उसको गोद ले सकता है।
जीआईसी की बेहतरी के लिए भी कुछ प्रयास किए जा रहे हैं पुरातन छात्रों द्वारा, वो कैसा प्रयास है?
यस नीरज जी, ये बहुत अच्छा आपने प्रश्न किया है, क्योंकि जी आई सी गवर्नमेंट जी आई सीस में हमारे यहाँ हम लोगों ने पिछले साल यहाँ पे एक जिलाधिकारी महोदय के पहल से पुरातन छात्र परिषद का गठन किया था और उसके गठन के बाद हम लोगों ने यहाँ पे एक कार्यशाला या सम्मेलन बुलाया था पुरातन छात्रों का। पिछले वर्ष इस पुरातन छात्र सम्मेलन में लगभग 400 लोग पुराने छात्र यहाँ पे एकत्रित हुए थे। उन्होंने बढ़ चढ़ करके इसमें हिस्सा लिया और यहाँ की दिशा और दशा बदलने के लिए जीआईसी के आ, सभी ने कंट्रीब्यूशन किया है। वो बाउंड्री है और यहाँ का मल्टीपर्पज़ हॉल है, वाटर सैनिटेशन, सारी चीज़ें यहाँ पे दुरुस्त हुई हैं। और इस साल दोबारा जब हम लोगों ने सम्मेलन किया इसका, तो अभी जो है पूरे ज़िले में पुरातन छात्रों ने जो सरकारी स्कूल हैं उनको लेकर के 30 स्मार्ट क्लासेस के लिए छप्पन लाख रुपए अभी डोनेट किया है, जो सीएसआर मद से आया है। और पिछले साल भी इन्होंने 30 लाख रुपए दिया था। इस तरह से 80-90 लाख रुपए दे करके इस जीआईसी का जीर्णोद्धार शुरू किया गया है। और इसको इसी पहल पे प्रदेश सरकार ने पूरे यूपी में पुरातन छात्र परिषद के गठन के लिए हर जीआईसी, जीजीआईसी का डाटाबेस तैयार करने के लिए शासन ने आदेश निर्देश जारी कर दिए हैं।
आपको क्या लगता है कि अगर कुछ अच्छे प्रयास किए जाएं तो जैसे लोग तमाम जिलों में, पिछड़े जिलों में बजट की कमी का रोना रोते रहते हैं, तो क्या बजट आड़े आता है?
बिल्कुल नहीं आता है नीरज जी। पैसा समाज के पास पैसा इतना ज़्यादा है कि हर हर आदमी कुछ ना कुछ करना चाहता है, लेकिन उसको चाहिए मौका और ऐसी जगह चाहिए जहाँ पे उसको ये लगे कि यहाँ पे मेरा पैसा बर्बाद नहीं होगा। मैं कल का ही उदाहरण बता दूं कि 21 बच्चियों को लेने के लिए पूरे ज़िले में होड़ मची हुई थी और अपने आप लोगों ने बोले मैं पाँच बच्चियाँ लूँगा, मैं दस बच्चियाँ लूँगा, तो हमने कहा कि अभी हमारे पास और बच्चियाँ हैं, बाद में देंगे आपको। तो पैसा किसी भी अच्छे काम में बाधा नहीं है, पैसा पर्याप्त है समाज में और समाज में लोग भी अच्छा काम करने के लिए आगे आने को तैयार हैं, बशर्ते कि उनको एक प्लेटफॉर्म मिले।
जी, National Janmat का अपना एक मूल वाक्य है कि अगर दान पात्र पवित्र है तो धन तो धन, जान देने वालों की कमी नहीं होती। इसी मूल वाक्य के साथ जिला प्रशासन जालौन का काम कर रहा है। निश्चित तौर पर अच्छे लोग उससे जुड़ रहे हैं और हम ये भी उम्मीद करते हैं, चूंकि मैं खुद जालौन का रहने वाला हूं, कि इसको कभी कृषि प्रधान जिले के रूप में जाना जाता था, अब आगे चल करके इसको शिक्षा प्रधान जिले के रूप में जाना जाएगा। आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद।
धन्यवाद नीरज जी, धन्यवाद बहुत।
तो अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।